नमस्कार। लाल बहादुर शास्त्री जी के जीवन पर भाषण। सम्मानीय प्रमुख अतिथि, आदरणीय अध्यापक गण और मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं आज लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में जानकारी देने वाला हूं। आशा करता हूं कि आप मेरा भाषण ध्यान से सुनेंगे। लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 में उत्तर प्रदेश के मोगल सराई में हुआ। उनके माताजी का नाम राम दुलारी था और पिताजी का नाम श्याम प्रसाद श्रीवास्तव था। पिताजी पेशे से अध्यापक थे। काशी क्षेत्र के हरिश्चंद्र हाई स्कूल में लाल बहादुर शास्त्री दाखिल हुए। वे गंगा नदी के तीर के नजदीक रामनगर में रहते थे। रामनगर से काशी जाने के लिए गंगा नदी पार करने के लिए होड़ी से जाना पड़ता था। लाल बहादुर शास्त्री गरीब होने के कारण उनके पास पैसे नहीं थे, मगर पढ़ने की जबर इच्छा शक्ति होने के कारण वे गंगा नदी से तैरते तैरते पाठशाला जाया करते थे। शास्त्री जी का उनके अध्यापक श्री मिश्रा जी पर बहुत भरोसा था। अध्यापकों के गुण, ध्येयवाद, सत्यनिष्ठा और ईमानदारी का शास्त्री जी पर गहरा असर हुआ और वे पढ़ाई की तरफ आकृष्ट हुए। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है कहने वाले लोकमान्य तिलक जी का गहरा असर उन पर हुआ। 1919 में महात्मा गांधी जी बनारस में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह के लिए आए थे। वहां के गांधी जी के भाषण का उनके दिल पर गहरा प्रभाव पड़ा और उन्होंने गांधी जी के सत्याग्रह में हिस्सा लिया। सामान्य लोगों की उन्हें गहरी आस्था थी। वे देश के दूसरे प्रधानमंत्री थे। पंतप्रधान के पद पर वे कार्यकाल में भगवान ने उन्हें हमसे छीन लिया। सारी दुनिया शोक सागर में डूब गई। भारत रत्न किताब से उन्हें नवाजा गया। इस महान नेताजी को मेरा शतशः प्रणाम, शतशः प्रणाम। धन्यवाद।